Welcome back to my YouTube channel GYAN Tech Series. Friend, आज के वीडियो में बात करने वाले हैं कि अगर आप अपने फ़ोन पर Threads ऐप यूज करते हैं और आप अपने Threads ऐप की प्रोफाइल पर जाते हैं, एडिट प्रोफाइल पर जाते हैं और यहाँ से आप profile picture में क्लिक करके रिमूव कर रहे हैं अपनी profile picture को, लेकिन आपकी profile picture रिमूव नहीं हो रही है, तो आपको अपने Threads अकाउंट की profile picture की रिमूव प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व करेंगे, कैसे फिक्स करेंगे, आज के इस वीडियो में आपको यही बताने वाला हूं। बस आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखें, तभी आप सही तरीके से Threads ऐप के अकाउंट की profile picture रिमूव कर पाएंगे। जैसे आप अपने मोबाइल पर Threads ऐप पर जाकर अपनी प्रोफाइल पर जाकर एडिट प्रोफाइल में जाकर अपनी profile picture को रिमूव कर रहे हैं, लेकिन रिमूव नहीं हो रही है। इसके लिए सबसे पहले आपको जाना होगा अपने फ़ोन की सेटिंग्स पर। अब आपके फ़ोन में जितनी भी सेटिंग्स हैं आपके सामने ओपन होके आ जाएंगी। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन मिलेगा, ऐप्स पर क्लिक करेंगे। अब आपके फ़ोन में जितने भी ऐप्स इंस्टॉल हैं सभी ऐप्स यहाँ पर ओपन होके आ जाएंगे। थोड़ा सा नीचे जाएंगे, यहाँ आपको देखने को मिलेगा Threads ऐप का ऑफिशियल ऐप, इस पर क्लिक करेंगे। नीचे आपको स्टोरेज पर क्लिक करना है। नीचे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, clear data and clear cache. Clear cache में क्लिक करेंगे। अब आपके Threads ऐप पर जितनी भी टेम्परेरी फाइलें हैं वो क्लियर हो जाएंगी। इतना करने के बाद अपने फ़ोन को एक बार रिस्टार्ट करेंगे। रिस्टार्ट करने के बाद Threads ऐप ओपन करेंगे। ओपन करने के बाद प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, एडिट प्रोफाइल में क्लिक करेंगे, फिर profile picture में क्लिक करेंगे और नीचे आप रिमूव करंट profile picture में क्लिक करेंगे और डन करेंगे। जैसे डन करेंगे थोड़ा सा वेट करेंगे और देख सकते हैं कि सक्सेसफुली आपकी प्रोफाइल फ़ोटो रिमूव हो चुकी है। तो ऐसे ही आपको Threads अकाउंट की profile picture को रिमूव करने की प्रॉब्लम को फिक्स करना है। वीडियो पसंद आया हो लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।